हाई फ्रंट्स वल्कम टो आरे करेर अकेडमी जैसे कि आपको पता है कि एलपी इस्टेज टू का आपको डेट आ चुका है एक्जाम का तो आप लोग तैयारी हो प्सोग कर रहे होंगे तो में बुक देखे बहुत लोग को सिलेवस में प्रोब्लम हो रहा बहुत लोग सिलेवस में दिक्कत हो रहा है तो आज हम आपको बता देते हैं कि में बुक कौन सा है जो आपको पढ़के जाना होगा जिससे कि आप अच्छा कर सकते हो और सिलेवस भी आपको मिल जाएगा तो चलिए देख लेते हैं उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर हैं तो देखिए सबसे पहला जिससे 30 से 35 नंबर का कोश्चन जो है इस बुक से आएगा 110 परसेंट मार्केट में दो बुक है एक प्लेटफॉर्म का है और एक किरन का भी बुक है मगर हम आपको प्रिफर करेंगे कि आप इस बुक के लिए जाए प्लेटफॉर्म के लिए क् इस पुक मतब अच्छा से एक्स्प्लेइन किया हुआ है इसमें इंजिनियरिंग ड्रोइंग है इसमें आपको 30 से 35 नंबर का कोश्चन आना ही आना इससे ठीक है तो इसे आप लोग 100 बहुत अच्छी तरह से कर जाएए 20 दिन आप बहुत समय होता है एक एक चेप्टर को कर तारीक से 31 तारीक तक एक्जाम हुआ था तो हम लोगे चैनल पर भी कोश्चन सारा उपलब्द है मगर आपको वो बुक के फॉर्म में भी आ चुका है इसको रिजिनिंग और मैथ के लिए देख लिजेगा क्योंकि रिजिनिंग और मैथ आपको पता है कि 50 नंबर तक का है तो वो तो रिजिनिंग मैथ तो चेंज होने नहीं जा रहा है उसी लेबल पर उसी टाइप से कोश्चन आएगा तो आप लोग क्या कीजिए कि ALP और टेकनिशियन का स्टेज वन का पहले इस बुक को खरीद लिजे रिजिनिंग और मैथ जितने भी सेट में है सबको लगा जाएगे क्योंकि वहां से आपको क्या हो जाएगा कि फायदा हो जाएगा ये कि आपको रिजिनिंग और मैथ होलक से नहीं पढ़ना पड़ेगा एक बुक यह हो गया रिजिनिंग मैथ और दूसरा हो गया इंजिनियरिंग ड्रोइंग 30-35 नंबर का और जो आप अपना ट् पढ़ लिजिए क्योंकि उससे में पास होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए तो ट्रेड का भी पढ़ लिजिए और साथ साथ में ये दोनों बुक को अथी तरीके से पढ़के जाएगे और खास करके इस बुक को तो जरूर कर लिजिएगा मैथ हो रिजिनिंग कर लिजिए और साथ साथ में देखिए दो तिन वीडियो हम बहुत अच्छा डाले हैं आपको पता है कि आगे और भीग जाम देना होगा तो राकेस यादो का बुक हम जल्द ही चालू करेंगे एक हम वीडियो डाल चुके है आप लोग डेमो देख लो कि कैसा है राकेस या